Hello students, welcome in our nursing classes. आज हम यूनिट फोर शुरू करेंगे nutrition की, that is protein. Unit one के टोटल फोर चैप्टर्स हैं। मैं आपको chapter one and chapter four complete करवा चुकी हूँ और यूनिट टू और unit three, unit two carbohydrates and unit three fats की मैं कंप्लीट यूनिट की वीडियोस अपलोड कर चुकी हूँ। जिन्होंने नहीं देखा मैं उनके लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी उन वीडियोस का, तो आप वहाँ से वो यूनिट कर सकते हैं। आज हम करेंगे यूनिट फोर स्टार्ट, वो है प्रोटीन। ओके, सबसे पहले हम देखते हैं प्रोटीन क्या होता है। Protein are large compound made up of carbon, hydrogen, oxygen and nitrogen. Protein एक लार्ज कंपाउंड कंपाउंड होता है जो कि किससे बना होता है? Carbon, hydrogen, oxygen and nitrogen. The basic unit of protein are amino acid. जो बेसिक यूनिट होती है वो क्या होती है? प्रोटीन की अमीनो एसिड होती है। Proteins consist of chains of amino acid that are linked to each other by a peptide linkage. जो प्रोटीन होते हैं वो क्या कंसिस्ट करते हैं? एक अमीनो एसिड की चेन कंसिस्ट करते हैं, जो कि वो चेन किससे एक दूसरे से लिंक होती है? By the peptide linkage. Peptide linkage से अमीनो एसिड की चेन होती है जो वो बंधी होती है। ठीक है, अब हम प्रोटीन जब बेसिक यूनिट प्रोटीन की अमीनो एसिड्स है, तो अब हम अमीनो एसिड्स के बारे में भी थोड़ा पढ़ते हैं, क्योंकि प्रोटीन की बेसिक यूनिट ही क्या है? अमीनो एसिड। तो अमीनो एसिड क्या होता है? Protein are made up of small units called amino acid. Types, two types ही होता है amino acid, that is essential amino acids और second is non essential amino acid. थोड़ा सा मैं आपको पहले दे देती हूँ कि एसेंशियल अमीनो एसिड क्या होता है। एसेंशियल अमीनो एसिड बच्चे वो होता है जो हमारी बॉडी खुद प्रिपेयर नहीं कर सकती, जो हमें ज़रूरत होती है जिस चीज़ की, जिस जिस चीज़ की हमें ज़रूरत है उसको क्या बोलते हैं? एसेंशियल, हमें नीड ज़रूरी है। तो हमारी बॉडी इसको सेल्फ प्रिपेयर नहीं करती, खुद प्रिपेयर नहीं करती, खुद नहीं बनाती इस अमीनो एसिड को, तो इसलिए ये एसेंशियल होते हैं। तो हमको ये डाइट के थ्रू देनी होते हैं अमीनो एसिड। ठीक है, डाइट के थ्रू हम लेते हैं। नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड क्या होता है? ये हमें खुद प्रोवाइड नहीं करवाना होता, ये बॉडी अपने आप अगर किसी चीज़ की कमी होने लग जाती है किसी अमीनो एसिड की, तो ये अपने आप ही सेल्फ प्रिपेयर कर लेती है बॉडी। ठीक है, नेक्स्ट आता है, अब हम एक एक करके पढ़ते हैं। असेंशियल अमीनो एसिड क्या होता है? Some 24 amino acid, total amino acid 24 होते हैं, होते हैं जो हमारी बॉडी को ज़रूरत होते हैं, लेकिन उनमें से 9 कौन से होते हैं? असेंशियल अमीनो एसिड, और 15 कौन से होते हैं? नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड। तो 9 कौन से हो गए? असेंशियल, और, और 15 कौन से हो गए? नॉन एसेंशियल। टोटल कितने होते हैं अमीनो एसिड जो हमारी बॉडी को चाहिए होते हैं? वो होते हैं 24। ठीक है, It is called essential amino acid because our body cannot synthesize them in required amount. जैसे मैंने आपको बताया essential amino acid हम इसको क्यों बोलते हैं, क्योंकि हमारी बॉडी इसको खुद सिंथेसाइज नहीं करती जितना चाहिए होता है हमें। A protein is said to be biologically complete if it contains all essential amino acid in required amount. हम बायोलॉजिकल प्रोटीन, अ, कंप्लीट कब बोलते हैं प्रोटीन को? जब वो सारे असेंशियल, मतलब नाइन के नाइन असेंशियल अमीनो एसिड हमारी बॉडी पूरी रिक्वायर्ड कर है हमारी बॉडी के पास, तो हम उसको क्या बोलते हैं? Biologically complete. अब हमने असेंशियल पढ़ लिया, अब हम सेकंड टाइप पढ़ते हैं अमीनो एसिड का, that is non essential amino acid. It is called non essential because these amino acid are not required by body. If they are lacking in the diet, they can be synthesized by body from other amino acid. ये नॉन असेंशियल अमीनो एसिड, अ, हमारे बॉडी को नहीं रिक्वायर होती। अगर, अगर हमारे डाइट में इसकी कमी आने भी लगती है नॉन असेंशियल अमीनो एसिड की, तो ये दूसरे अमीनो एसिड से इसकी लैकिंग पूरी कर लेती है, मतलब जो भी कमी होती है वो खुद सिंथेसाइज कर लेती है अदर अमीनो एसिड से। ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक आता है classification. Classification of protein. Protein में भी क्लासिफाइड इन, इन टू वेज में क्लासीफाई किया गया प्रोटीन को, that is क्लासी पहला करा गया क्लासीफाई बाय द स्ट्रक्चर और दूसरा करा गया है क्लासिफिकेशन बाय क्वालिटी। तो इसके सब डिवाइडेड पार्ट्स हैं दोनों में। क्लासिफिकेशन बाय स्ट्रक्चर में कौन कौन से सब डिवाइडेड पार्ट्स हैं? Simple protein, conjugated protein, derived protein. और क्लासिफिकेशन बाय क्वालिटी में कौन कौन से हैं? कंप्लीट प्रोटीन जिसको हम फर्स्ट क्लास भी बोलते हैं, पार्शियली कंप्लीट प्रोटीन जिसको हम सेकंड क्लास भी बोलते हैं, और थर्ड कौन सा होता है? इनकम्प्लीट प्रोटीन। अब हम इनको एक एक करके सबको डिटेल में पढ़ते हैं। अब पहला हम पढ़ते हैं क्लासिफिकेशन बाय स्ट्रक्चर से। पहला कौन सा था हमारा? Simple protein. सिंपल प्रोटीन का क्या होता है बच्चे, मतलब कि जिस this protein are made up of amino acid only, जो सिर्फ अमीनो एसिड से प्रोटीन बना होता है उसको हम बोलते हैं simple protein. Example albumin in egg white. ठीक है, नेक्स्ट आता है कॉन्जुगेटेड प्रोटीन। कॉन्जुगेटेड प्रोटीन क्या होता है? किसी के साथ मिलके बना हुआ है जो प्रोटीन, खाली अमीनो एसिड से नहीं बना हो। These are proteins which are combined with non protein molecule, जो कि नॉन प्रोटीन मॉलिक्यूल्स के साथ कंबाइन होता है उसको हम बोलते हैं कॉन्जुगेटेड प्रोटीन। एग्जाम्पल लिपोप्रोटीन। जैसे लिपोप्रोटीन किससे बना होता है? प्रोटीन प्लस लिपिड। ठीक है, लिपिड क्या हो गया? नॉन प्रोटीन हो गया हमारा, ठीक है। नेक्स्ट आता है इसका सब डिवाइडेड थर्ड है जो part derived protein. Derived protein क्या होता है? These are produced by the action of acids, alkalis, heat. जो कि प्रोटीन्स किससे बनते हैं, जो कि प्रोटीन किससे प्रोड्यूस होते हैं? By the actions of acid, alkalis and heat के साथ। Example, peptones and polypeptides are formed when digestive enzyme begin their action on protein. जैसे एग्जाम्पल देखो, पेप्टोन्स और पॉलीपेप्टाइड्स कब फॉर्म होते हैं? जब डाइजेस्टिव एंजाइम्स होते हैं वो एक्शन करते हैं प्रोटीन के ऊपर, ठीक है। नेक्स्ट हम पढ़ते हैं क्लासिफिकेशन बाय क्वालिटी से। इसके कौन कौन से पार्ट्स हैं? कंप्लीट प्रोटीन और फर्स्ट क्लास प्रोटीन। नाम से आपको इसका पहचान हो रही है, कंप्लीट प्रोटीन, ठीक है। These proteins contain all essential amino acid in sufficient proportion and amount to meet the body needs. ये कंप्लीट मतलब पूरा, पूरे उतना इसमें प्रोटीन होता है जितना essential amino acids in sufficient proportion and amount, मतलब जितने हमारी बॉडी को नीड होती है उतना प्रोटीन ये कंटेन करते हैं, ठीक है। These also called biologically complete protein. जैसे मैंने आपको पीछे बताया था बायोलॉजिकली कंप्लीट हम किसको बोलते हैं, जब कोई भी एसेंशियल अमीनो एसिड की हमारी बॉडी में रिक्वायरमेंट ना हो, वो पहले से मतलब पूरे हैं हमारी बॉडी में जितनी हमारी नीड होती है, नाइन के nine essential amino acid. Example eggs, milk, meat, fish, इनमें हमारा को कंप्लीट प्रोटीन मिलता है, ठीक है। नेक्स्ट आता है पार्शियली कंप्लीट प्रोटीन और सेकंड प्रोटीन। नाम से पता चल रहा है पार्शियली मतलब थोड़ा कम, थोड़ा बहुत, ठीक है। They do not contain all essential amino acid in required amount. इस सारे एसेंशियल अमीनो एसिड कंटेन नहीं करता, थोड़े अमाउंट में करता है। They are capable of capable of maintaining life but can not promote growth. हम इस पार्शियली कंप्लीट प्रोटीन से हम अपनी लाइफ तो कैपेबल रख सकते हैं, मेंटेन कर सकते हैं, ठीक है। कैपेबल किसके लिए? मेंटेनिंग लाइफ के हम अपनी मेंटेन कर सकते हैं, बट अपनी जो ग्रोथ है वो उसको प्रमोट नहीं कर सकते, ठीक है। ग्रोथ को हम नहीं हमारी बढ़ सकती, लेकिन लाइफ मेंटेन हमारी रह सकती है इससे, ठीक है। They are found in plant foods. जो हमारा कंप्लीट प्रोटीन था, फर्स्ट पार्ट था, वो हमारे को किसमें फाउंड होता है? एनिमल में, क्योंकि देखो एनिमल फूड एग्जाम्पल दिए थे मैंने मीट, फिश, तो ये होता है किसमें होता है? ये मेनली प्लांट फूड्स में होता है, जैसे सीरियल्स, पल्सेस, नट्स, ठीक है। इसमें इससे हम बिल्कुल फुल प्रोटीन नहीं ले सकते, इसमें सारी एसेंशियल सारे एसेंशियल अमीनो एसिड नहीं होते हैं जैसे सीरियल्स, पल्सेस, नट में, लेकिन जो एग है, फिश है, मीट, इसमें प्रोटीन पूरे जितने हमारी बॉडी को रिक्वायर होते हैं उसमें होते हैं।
नेक्स्ट आता है इनकम्प्लीट प्रोटीन। इनकम्प्लीट प्रोटीन मतलब जिसमें बहुत कम मात्रा में, मतलब जो हमारी बॉडी में कुछ भी काम नहीं करते, उससे हमारी मेंटेन लाइफ भी नहीं रह सकती, वो होते हैं incomplete protein. They are deficienty deficient in a lot of amino acids and are incapable for growth. Incapable होते हैं ग्रोथ के लिए भी और मेंटेन भी हमारी लाइफ नहीं कर सकते, they can not maintain life. One or more, more essential amino acids may be completely lacking. एक और एक से ज़्यादा एसेंशियल अमीनो एसिड्स हैं, जो हमारे नाइन एसेंशियल अमीनो एसिड्स हैं, उसमें एक या एक से ज़्यादा की डेफिशिएंसी लैकिंग हो जाती है। एग्जाम्पल ग्लेटिन। ये हमने पढ़े अब क्लासिफिकेशन ऑफ प्रोटीन्स के, प्रोटीन पढ़ा, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक आता है हमारा फंक्शन ऑफ प्रोटीन। फंक्शन क्या क्या होते हैं प्रोटीन के हमारे बॉडी में। सबसे पहला है ग्रोथ एंड बॉडी बिल्डिंग। हमारी बॉडी की ग्रोथ में और बॉडी बिल्डिंग में काम आते हैं protein. The primary function of protein is the synthesize of body cells. Primary function होता है हमारी बॉडी प्रोटीन का, प्राइमरी फंक्शन करता है जो कि बहुत ज़रूरी है, सिंथेसाइज करता है बॉडी सेल्स को। अगर सेल्स ही हमारी नहीं बनेगी, नहीं सेल्स को ही नहीं प्रमोट करेगा ये प्रोटीन नहीं होगा तो हम हमारा ग्रोथ ही नहीं हो पाएगी, ठीक है। क्योंकि एक सेल से दो बनते हैं, दो से चार, तो सेल्स ही जब तक नहीं ग्रोथ होएगी तो हमारी बॉडी की ग्रोथ नहीं हो पाएगी अच्छे से, ठीक है। Protein are the major constituent of muscles, organ and collagen. Protein major constituent होते हैं uh, किस किस के, मसल, ऑर्गन एंड कोलेजन। क्या होता है, is the main structural protein of bone and skin. All enzyme and some hormones are made up of protein. और सारे एंजाइम और कुछ हार्मोन होते हैं जो हमारे प्रोटीन से बने होते हैं। During period of growth additional protein are needed. जब हमारी ग्रोथ पीरियड चल रहा होता है, जब हमको और प्रोटीन की, ज़्यादा प्रोटीन की नीड होती है। नेक्स्ट है maintenance of wear and tear. Wear and tear इसका पॉइंट का मतलब क्या है, किसी चीज़ को डैमेज हो जाना फिर उसको ठीक कर देना, डैमेज होने के बाद फिर से इसको लाना, फिर से इसको ठीक करना, ठीक है। एक चीज़ को डैमेज हो गया फिर से उसको रिकवर करना। Protein is required by all age groups for continuous maintenance of all body cells. Protein जरूरी होता है हर एक एज ग्रुप के लिए, किसके लिए, for maintenance all body cells के लिए। Cells have a varying life span and protein is needed to replace the old and worn out cells. तो हर एक अपना सेल्स का अपना अपना लाइफ स्पेन होता है, तो प्रोटीन उसको क्या करती है, रिप्लेस करती है ओल्ड वाले को और नए को सिंथेसाइज करने में हेल्प करती है।
नेक्स्ट आता है haemoglobin and haemoglobin an iron containing protein in red blood cells carries oxygen to the tissue. Haemoglobin जो होता है, जो कि हमारा आयरन कंटेन करता है, उसमें प्रोटीन होता है रेड ब्लड सेल्स में, जो हमारा कैरीज करता है ऑक्सीजन, ऑक्सीजन करने, कैरीज करने में हेल्प करता है टू द टिश्यू। ठीक है, तो ये कुछ फंक्शंस थे हमारे प्रोटीन के। नेक्स्ट टॉपिक आता है सोर्सेज ऑफ प्रोटीन। सोर्सेज क्या क्या होता है? एनिमल सोर्स से हमें प्रोटीन किस किस में मिलता है? मिल्क में, मीट में, एग में, चीज़ में एंड फिश में। जो एग में होता है सबसे ज़्यादा हमको प्रोटीन मिलता है। Egg protein are considered to the best among food proteins because of their high biological value and digestibility. तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी कि सबसे ज़्यादा प्रोटीन हमें किस फूड में, किस चीज़ में मिलता है, that is egg. Next source आता है वेजिटेबल सोर्स। वेजिटेबल सोर्स कौन कौन से होते हैं जिससे हमें प्रोटीन मिलता है? Vegetable protein found in pulses, cereals. Cereals क्या होते हैं? दलिया होगा जैसे बीन्स, नट्स, ऑयल सीड्स। ठीक है, तो ये हमने पढ़ा sources of protein. Next important topic है digestion and absorption of protein. मैंने आपको एक फ्लो चार्ट में समझा रखा है जिसको आप, जिससे आपको अच्छे से समझ आएगी और लर्निंग में भी बहुत ईजी होएगी। तो आप अगर फ्लो चार्ट में लिख के आते हैं पेपर में तो आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे। ठीक है, आपको कोई मार्क्स नहीं काटेगा, बल्कि फ्लो चार्ट में और पॉइंट्स में जितना आंसर्स को लिखोगे उतने आपको ज़्यादा मार्क्स मिलेंगे। ठीक है, तो देखो डाइजेशन कहाँ से हमारा शुरू होता है प्रोटीन का, वो होता है स्टमक एंड इंटेस्टाइन से। सबसे पहले हम पढ़ते हैं स्टमक से कैसे शुरू होता है। तो स्टमक में एक प्रोटियोलाइटिक, प्रोटियोलाइटिक एंजाइम होता है जो कि कहाँ पे प्रेजेंट होता है हमारे स्टमक में, गैस्ट्रिक जूस में प्रेजेंट होता है। दिस एंजाइम, और इस एंजाइम को कौन सा गैस्ट्रिक जूस में कौन सा प्रोटियोलाइटिक एंजाइम होता है प्रेजेंट, that is pepsin. ठीक है, जो ये ये पेप्सिन होता है वो एक्ट करता है किस पे, प्रोटीन पे, प्रोटीन पे, act on protein in an acidic medium and hydrolysis them into simpler compound. तो जो हमारा जो ये पेप्सिन होता है वो प्रोटीन करता है किसके ऊपर, और पेप्सिन किसके एक्ट करता है, किसके ऊपर करता है, प्रोटीन के ऊपर करता है ना एसिडिक मीडियम, एसिडिक मीडियम में। और क्या हेल्प कर, क्या कर देता है, ये हाइड्रोलाइज कर देता है किसको, प्रोटीन को इनटू सिंपलर कंपाउंड में। वो क्या, कौन सा सिंपलर कंपाउंड में करता है, पॉलीपेप्टाइड में। ये तो होता है डाइजेशन कहाँ पे अकर होता है, स्टमक में। अब हम पढ़ेंगे इंटेस्टाइन में।
इंटेस्टाइन में क्या होता है, ये प्रोटियोलाइटिक एंजाइम होता है जो कि कहाँ पे प्रेजेंट होता है, pancreatic and intestinal juice. Stomach में कहाँ पे, कहाँ पे था, गैस्ट्रिक जूस में था। तो ये क्या करता है, ये हाइड्रोलाइज कर देता है पॉलीपेप्टाइड को। पॉलीपेप्टाइड हमारा सिंपल बना था ना, सिंपल कंपाउंड, अभी हाइड्रोलाइज कर देगा पॉलीपेप्टाइड को, ठीक है। अब फिर हाइड्रोलाइज करने के बाद पॉलीपेप्टाइड को क्या बन जाता है, फ्री अमीनो एसिड बन जाता है। फिर ये जो फ्री अमीनो एसिड होते हैं ये एब्जॉर्ब हो जाते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन में। स्मॉल इंटेस्टाइन के बाद एब्जॉर्ब होने के बाद ये एंटर कर जाते हैं कहाँ पे, ब्लड सर्कुलेशन में, थ्रू पोर्टल वेन के थ्रू पूरे ब्लड सर्कुलेशन में एंटर, ब्लड सर्कुलेशन स्टार्ट हो जाता है। मतलब तो अगर हमारा ब्लड सर्कुलेशन स्टार्ट हो गया तो ब्लड तुम्हारी पूरी बॉडी में सर्कुलेट करता है, तो हमारा प्रोटीन हर बॉडी के पार्ट में प्रोटीन हमारा पहुँच जाता है। Blood carries them to all parts of the body. तो आप इसको ऐसे फ्लो चार्ट में, इसको पॉइंट्स में ऐसे लर्न करोगे तो आपको अच्छे से याद होएगा, ठीक है। तो हमने ये पढ़ा digestion and absorption of protein. Digestion हमारा कहाँ कहाँ होता है, स्टमक में एंड इंटेस्टाइन में, और एब्जॉर्ब कहाँ पे हो जाता है, ब्लड में, और ब्लड के थ्रू पूरी बॉडी में हो जाता है, ब्लड सर्कुलेशन के थ्रू पूरी बॉडी में सर्कुलेट हो जाता है प्रोटीन।
नेक्स्ट जो टॉपिक आता है वो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है और 99.9% ये आपको एग्जाम में मिलेगा ही मिलेगा, that is effects of deficiency. अगर डेफिशिएंसी हो जाती है हमारी बॉडी में प्रोटीन की तो क्या इफेक्ट होते हैं उसके।
डेफिशिएंसी कैसे होती है, रिड्यूस प्रोटीन इनटेक। अगर हम रिड्यूस मतलब कम अगर हम प्रोटीन इनटेक कर रहे हैं over a prolong period of time, लंबे समय से, तो ये क्या कर देता है, loss of weight, anaemia, lower resistance to infection, मतलब कम शक्ति हो जाती है हमारी बॉडी में कि इन्फेक्शन से लड़ पाए। तो अगर कई समय से हम कम प्रोटीन को इनटेक कर रहे हैं तो ये चीज़ें हमारे बॉडी में होने लग जाती हैं due to deficiency of protein. तो ये डिसीज अक्कर होती है, सबसे होते हैं जो important P E M, protein energy malnutrition, जो कि आपके पेपर में पूछी पूछी जाती है, पक्का आएगी। P E M and causes of P E M. P E M की फुल फॉर्म क्या है, protein energy malnutrition. It is not only an important cause of children morbidity and mortality but also leads to permanent cause of physical and mental growth. ये सिर्फ चिल्ड्रन के morbidity, sickness and mortality, death rate के लिए, डेथ के लिए नहीं इम्पोर्टेंट है ये, बल्कि लेट किसको परमानेंट कॉज कर देता है हमारे कोई ना कोई फिजिकली एंड मेंटल ग्रोथ में, मेंटल ग्रोथ हमारी फिजिकल ग्रोथ अच्छे से नहीं होना देते हैं। P E M has two clinical forms, that is kwashiorkor and marasmus.
तो ये क्लिनिकल फॉर्म्स है, मतलब सर्च रिसर्च करते हैं तो उसके बाद रिसर्च करी तो हमको ये रिजल्ट मिला। तो पीईएम से दो क्लिनिकल फॉर्म्स निकली हमारी, क्वाशियोकर एंड मरास मरासमस, ठीक है। क्वाशियोकर पढ़ते हैं। This is caused by deficiency of protein in diet. ये कब कोज होता है? जब डेफिशिएंसी हो जाती है प्रोटीन की हमारे डाइट में। इंपॉर्टेंट साइंस क्या होते हैं? Sign and symptoms, growth failure हो जाती है, anaemia, changes in skin and hair. I mean anaemia हो जाएगा, ग्रोथ फेलियर हो जाएगी और चेंजेस आने लग जाएंगे हमारे स्किन और हेयर में।
नेक्स्ट पढ़ते हैं marasmus. This is caused by severe deficiency of protein and calorie in diet. Severe मतलब बहुत ज़्यादा जब डेफिशिएंसी हो जाती है हमारी प्रोटीन की और कैलोरी की हमारी डाइट में, तो इसके वजह से अकर होती है। This disease is characterized by growth failure, loss of fat, sign of dehydration and mental changes. ये डिसीज करेक्टर मतलब पता चलता है, ये साइन एंड सिम्टम्स दिखते हैं, growth failure, loss of weight, sign of dehydration क्या हो जाता है, पानी की कमी होना, एंड मेंटल चेंजेस। अब हम क्लासिफाइड ऑफ पढ़ते हैं पीईएम की, प्रोटीन एनर्जी माल न्यूट्रिशन की क्लासिफिकेशन, मतलब जो जो इसमें डिसीज़ होती है कौन कौन सी हम उसको देख सकते हैं, किन किन बेसिस पे हम देख सकते हैं। सबसे पहले आती है हमारी classification Gomes classification. It is based on weight retardation. अगर बच्चे किसी भी बंदे का, किसी भी पर्सन का वेट रिटार्डेशन हो रहा है, वेट घट रहा है, तो उसको हम पता लगा सकते हैं। It locates the child on basis of his her weight in comparison with a normal child of the same age. हम कैसे पता लगा सकते हैं वेट रिटार्डेशन का, जो उसके ही एज का दूसरा बच्चा है उसका वेट कंपैरिजन करके। इसका फॉर्मूला क्या है, जैसे हम जिससे वेट हम पता लगा सकते हैं, वेट फॉर एज परसेंटेज में निकालना है, ठीक है। कैसे निकालेंगे, वेट ऑफ चाइल्ड, जो तुम्हारे चाइल्ड का वेट है जिसका हमको डाउट है, बाय में weight of normal child into में हंड्रेड, क्योंकि इंटू में हंड्रेड क्यों करेंगे, क्योंकि हमने परसेंटेज में निकालना है। Normal weight of child by में नॉर्मल चाइल्ड का वेट कितना है और इंटू में हंड्रेड कर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट आता है Waterlow's classification, Waterlow classification of PEM. इसमें क्या करते हैं, मेजर करते हैं हाइट को। Measurement of height assess the effect of nutritional status on long term growth. कई समय से उसकी कई समय से हाइट की ग्रोथ नहीं हो रही है तो हम उससे असेस कर सकते हैं दूसरे चिल्ड्रन की देख के, उसको क्या बोलते हैं, Waterlow classification of PEM. अगर आपसे इसमें पूछा जाएगा तो हमने इफेक्ट डेफिशिएंसी की पढ़ी ना, अगर इसमें ज़्यादा हो जाता है, एक्सेस हो जाता है प्रोटीन, तो उससे क्या होएगा, फैट डिपॉजिट डिपॉजिट होने लग जाएगा इन एडिपोज टिश्यू में, और लीवर और किडनी में ज़्यादा प्रोटीन होएगा तो इनको ज़्यादा काम करना पड़ेगा। अगर प्रोटीन का लेवल हाई होएगा और हम टेक करेंगे तो इंक्रीज होएगा हमारा loss of calcium by urine, ठीक है। तो हमने ये आज करी यूनिट फोर प्रोटीन की। यूनिट वन टू थ्री का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, तो आप बच्चे साथ साथ नोट्स बनाते रहना। इससे बाहर आपको कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं और कोई भी टॉपिक आपसे नहीं पूछा जाएगा, तो इतना लिख लो आप, साथ साथ नोट्स बनाना इनफ है बच्चे, ठीक है। और वीडियो को लाइक ज़रूर करना और सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब कर देना जिन्होंने नहीं किया अभी तक चैनल को। आगे हम यूनिट ऐसी कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट वीडियोज़ में। नोटिफिकेशन बेल आइकन भी दबा देना, क्योंकि जिससे जब मैं आपको न्यू वीडियो डालूंगी तो आपको उस नोटिफिकेशन आ जाएगी। थैंक यू स्टूडेंट, अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।